संदेश खाली काणड बंगाल की सरकार की गले की फास बनता जा रहा है संदेश खाली में हुई शरमना घट्टा पर जहां सियासत अपने शबाब पर है तो वहीं अब कलकत्ता हाई कोट भी सक्त हो गया है हाई कोट में संदेश खाली में महिलाओं पर अत्यशार की जाच के लिए बने आयोग के गठन पर जनहित याची का लगाई गय थी जिस पर कलकत्थ हाई कोट ने सुनवाई के दौरान बंगाल सरकार को जमकर फटकार लगाई सुनवाई के दौरान कोर्ट ने कहा कि भले ही संदेश खाली पीडितों के आरोब एक परसेंट ही सच क्यों न हो वो शर्मनाक हैं अगर ऐसा है तो पूरा प्रशासन और सत्ताधारी पार्टी सौ फीजदी जिम्मेदार हैं सुनवाई के बाद मामले में कलकत्ता हाई कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया संदेश खाली मामले में बंगाल की ममता सरकार चौतरफा घिरते दिख रही है गुर्वार को कोच बिहार में रैली करते हुए पिया मोदी ने संदेश खाली मोद्दे पर सरकार को घेरा पिया मोदी ने कहा कि संदेश खाली के गुनागारों को बक्षा नहीं जाएगा पीडिकों को इंसाफ जरूर मिलेगा पिजेपी ही है जो यहां माताओं बहनों पर होने वाले अत्याचार को रोक सकती है पूरे बंगाल ने पूरे देश ने देखा है कि कैसे टी एम सी सरकार ने संदेश खाली के गुनागारों को बचाने के लिए पूरी ताकट लगा दी संदेश खाली की महलाओं के साथ जो हुआ वो टी एम सी के अत्याचार की पराकाश्ता थी अब बीजेपी ने संकल पलिया है कि वो संदेश खाली के दोशियों को सजाद दिलवा कर ही रहेगा उन्हें जिन्दगी जेल में ही काटनी पड़ेगी उदर बंगाल की सियां ममतब एनर्जी ने बीजेपी पर तीखा हमला बोला ममतब एनर्जी ने कहा कि जहरीले साफ पर भरोसा कर सकते हैं लेकिन बीजेपी पर नहीं लोग सबाचुनाव से पहले बंगाल में लड़ाई दिल्चस्प होती चा रही है बीजेपी और टीएमसी आमने सामने है बीजेपी महिला सुरक्षा और कानून विवस्था खोले कर बंगाल सरकार को घेर रही है तो वहीं टीएमसी सीए, एनर्सी और रोजगार पर बीजेपी पर हमलावर है बीजेपी ने संदेश खाली को मुद्दा बना लिया है संदेश खाली पर बीजेपी टीएमसी को किसी तरह की धील देने को तयार नहीं है हर बदलते दिन के साथ बंगाल सरकार के मुश्किले बढ़ती ही जा रही है